उन्नाव में आगामी 22 जनवरी को प्रभु श्री राम जी की अयोध्या वापसी पर नर सेवा, नारायण सेवा, हिंदू जागरण मंच द्वारा आयोजित कार्यक्रम मेरे राम आ रहे हैं के क्रम में संस्था के संस्थापक विमल द्विवेदी के नेतृत्व में पदाधिकारियों द्वारा गत 15 जनवरी से चलाए जा रहे नगर व जनपद के मंदिरों को जाने वाले मार्गों में स्वच्छता व चूना डालने का अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में आज नगर के प्राचीन मंदिर कल्याणी देवी प्रांगण व मंदिर को जाने वाले मार्गों में झाड़ू लगाकर चूना डलवाया गया। विमल द्विवेदी ने बताया कि हम सब के लिए ये गौरव के क्षण हैं, जिन्हें हम सब अपनी आँखों से देख पा रहे हैं और हम सभी सनातनी प्रभु श्री राम जी की अयोध्या वापसी की तैयारियों में पूरे उत्साह से लगे हुए हैं। मंदिर के साथ साथ नगर व मंदिरों को जाने वाले मार्गों को स्वच्छ रखा जाए, इसके हम सब स्वच्छता अभियान चला रहे हैं। व आम जनमानस व संगठन के पदाधिकारियों से भी अपील की गई है कि अपने आसपास के मंदिरों व मार्गों को स्वच्छ रखें। ये अभियान अनवरत 22 जनवरी तक जारी रहेगा।
चालू करें। जनपद उन्नाव के अंदर नर सेवा, नारायण सेवा, हिंदू जागरण मंच के द्वारा मठ मंदिरों की सफाई का कार्यक्रम सुचारू रूप से बराबर चलाया जा रहा है। मुख्य प्रमुख उद्देश्य क्या है?
नर सेवा, नारायण सेवा व हिंदू जागरण मंच द्वारा मेरे राम आ रहे हैं करके अभियान एक चलाया जा रहा है लगातार 14 तारीख से लेकर 22 तारीख तक। आगामी 22 जनवरी को प्रभु श्री राम लला अयोध्या में विराजमान होने वाले हैं। इसको लेकर हम सब पूरे देश में राममय हो चुका है और हम सब की जिम्मेदारी बनती है, समस्त नागरिकों की जिम्मेदारी बनती है कि मंदिरों के आसपास जाने वाले मार्गों की का स्वच्छता का विशेष ध्यान दिया जाए, मंदिरों की स्वच्छता का ध्यान दिया जाए। इसको सब हम सब लेकर लगातार स्वच्छता अभियान मंदिरों के आसपास जाने वाले मार्गों पर चूना व स्वच्छता अभियान आज कल्याणी मंदिर में चलाया गया है और निरंतर ये अभियान जारी है और हर घर दिवाली, हर घर ध्वज का भी अभियान नर सेवा नारायण सेवा द्वारा चलाया जाएगा, जिसमें कि प्रत्येक घरों से मैं अपील करना चाहता हूं कि समस्त सनातनी हिंदू अपने घरों में कम से कम प्रत्येक बाईस जनवरी को पांच दीपक जलाकर श्री राम ज्योति जलाएं व दीपावली का उत्सव महापर्व, ये क्योंकि हम सब के लिए गौरव की बात है कि ये सब क्षण हम सब अपनी आंखों से देख पा रहे हैं। प्रभु रामलला विराजमान होने वाले हैं, करोड़ों हिंदुओं की आस्था के प्रतीक प्रभु श्री राम विराजमान होने वाले हैं 22 तारीख को। और हम सब प्रयास करेंगे कि हर घर दिवाली मने, हर मंदिरों में स्वच्छता अभियान के साथ साथ पूरे देश में भगवामय और राममय देश हो जाए।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।